अरे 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 अरे, BJP तो डर गई। भाजपा के शहंशाह प्रधानमंत्री भाजपा से या बिहार से जिसको निकाला है वो सब नेतागण अब CBI ईडी की छापा धड़ी चालू हो गई। बिहार में BJP का ईडी असुर शुरू हो गया। अरे नीतीश कुमार के साथ बिहार में BJP थी, साथ थी, सत्ता में थी। जब तक वो सत्ता में थे ईडी CBI कोई भी आता नहीं था, सब कुशल मंगल था। लेकिन अब BJP डर गई, रोने लगी, अब चिल्लाने लगी। और बिहार में लालू प्रसाद जो नेता है वहाँ के, बहुत बड़े नेता है, उनके बेटे तेजस्वी यादव ने BJP को लात मार के सत्ता से निकाल दिया और उसका दुख मन में रखकर BJP ने CBI की अभी कार्रवाई शुरू कर दी। ये तो गंदी राजनीति का एक नया चेहरा है। अरे जो BJP के साथ रहता है, भाजपा के साथ रहता है, भाजपा के हित की बात बोलता है, उसे ईडी हो या CBI हो, इनकम टैक्स हो या पुलिस हो, किसी का डर नहीं रहता, सुकून से सो जाते हैं, अच्छी सबको नींद आ जाती है। लेकिन BJP से, भाजपा से दूर हो गए तो उनके पीछे CBI की रेड पड़ जाती है, ईडी की रेड पड़ जाती है। यादव कुटुंब वहाँ के जो फैमिली है, 25 जगहों पे कार्रवाई हो गई है। बिहार में जो आघाड़ी सरकार अभी नीतीश कुमार और यादव, तेजस्वी यादव, इनका स्थापन हो गया है। अभी CBI ने अन्वेषण के सेंट्रल इन्वेस्टिगेशन 25 जगहों पे उन्होंने छापे अभी डाले हैं। और वो किस पे डाले हैं? बिहार के उप मुख्यमंत्री तेजस्वी यादव गुरुग्राम में जो मॉल है उसकी भी झाड़ा झड़ती उन्होंने लेने का काम किया है। नौकरी के लिए जमीन, इसमें जो गैर व्यवहार हो गया है, CBI उसकी जांच कर रही है। दिल्ली, गुरुग्राम, पटना, मधुबनी, कटिहार और अन्य ठिकानों पर, जगहों पर कार्रवाई शुरू कर, शुरू कर दी गई है। जो यादव कुटुंब है, फैमिली है, उनकी खुद की जो व्हाइट लैंड कंपनी है, गुरुग्राम का सेक्टर 71 में अर्बन क्यूब्स है, जो मॉल से नाम से जाना जाता है, वहाँ पे CBI के सभी अधिकारियों को चाय पा, पानी करने के लिए अभी रुके हैं। ये तो गंदी राजनीति है, राज गंदी राजनीति का असली चेहरा है। देखो, हमारे इधर महाराष्ट्र में BJP सत्ता से बाहर थी और BJP के ही कुछ लोग जो यहाँ पे भी महाविकास आघाड़ी से शिवसेना, कांग्रेस और एनसीपी अर्थात राष्ट्रवादी काम कर रही थी, उनके पीछे ईडी ने जो रेड या नोटिस का बोलबाला शुरू कर दिया था, ईडी उनके पीछे लगाई गई हुई थी। ईडी को डरकर जिनको जिनको ईडी की नोटिस आ गई थी, वो सभी लोग अब BJP और शिंदे गट नाम से उन्होंने बंडखोरी की, गद्दारी की शिवसेना से, उद्धव ठाकरे से, और 40 एमएलए विधायक वो शिवसेना से बाहर निकले और BJP साथ हो गए। अभी जो सांसद हो या विधायक, जिनको ईडी की नोटिस थी या ईडी ने उनको पूछताछ के लिए बुलाया था, वो सब अब चैन के साथ सो रहे हैं, चैन की नींद सो रहे हैं। और जो नहीं थे ईडी के निशाने पर, वो सब अभी टारगेट पर है। तो देखो मेरे भाई और बहनों, मैं महाराष्ट्र से संतोष शिंदे, संतोष शिंदे यूट्यूब का ये मेरा सामाजिक विचारपीठ है। आप नए हैं, मैं आपको गुजारिश करता हूँ कि आप लाइक करें, शेयर करें। मेरा ये Santosh Shinde ऑफिशियल, पुणे संतोष शिंदे, इस यूट्यूब चैनल को ज़्यादा से ज़्यादा सब्सक्राइब करें। बिहार हो या दिल्ली हो, उत्तर प्रदेश हो या झारखंड हो, मध्य प्रदेश हो या आंध्र प्रदेश हो, पंजाब हो या हरियाणा हो, पानीपत हो या गोवा हो, सब तरफ फैला दो। यही मेरी आपसे गुजारिश है। भाजपा की तो गंदी राजनीति है, डरा धमका कर सत्ता में आते हैं। अभी देखो दिल्ली में क्या हो रहा है, आपके अरविंद केजरीवाल के डेप्यूटी सीएम मनीष सिसोदिया, उनके पीछे भी अभी CBI, ईडी लगाएंगे, उनको धमकाएंगे, उनको बोलेंगे पचास खोखे ले लो, पचास कोटी या कुछ भी ले लो, लेकिन आ जाओ बाज BJP में, नहीं तो आपको ही अंदर डाल देंगे। डराएंगे, धमकाएंगे, दिल्ली की सरकार को गिराने की बात करेंगे, कोशिश करेंगे। तो ये तो RSS की, संघवादी विचारों की गंदी राजनीति की यही उनकी आइडियोलॉजी है। हमारे देश का लोकतंत्र खत्म करने के लिए, हमारे देश का संविधान खतरे में लाने के लिए BJP हो या RSS हो, ऐसी गंदी राजनीति दिलो जान से चलाते हैं। उनका बालिश राजनीति राजकारण इस देश की लोकतंत्र को खत्म करने का काम करती है। अरे ये ईडी हो या CBI हो, ये किसके चेले हैं? ये सेंट्रल गवर्नमेंट के, हमारे गृह मंत्री हो या प्रधानमंत्री हो, भाजपा के अध्यक्ष हो या हर एक राज्य के BJP के अध्यक्ष हो, इनके इशारों पे कुछ BJP के लोग ईडी के प्रवक्ते है ऐसा बर्ताव लाते हैं और सभी तरफ गंदी राजनीति का काम करते हैं। ये तो गंदी बात है, गंदी बात देखो पूरे देश में गंदी बात ही फैली हुई है। लेकिन मैं अभिनंदन करता हूँ बिहार के मुख्यमंत्री नीतीश नीतीश कुमार जी का। मैं अभिनंदन करता हूँ बिहार के उप मुख्यमंत्री तेजस्वी यादव जी का, और मैं अभिनंदन करता हूँ दिल्ली के मुख्यमंत्री अरविंद केजरीवाल जी का। अरे निडर होकर उस शहंशाह को जो हिटलर की बात करता है, जो प्रादेशिक पार्टियों को ख़त्म करने की बात करता है, जो डराता है, धमकाता है, उस उनके खिलाफ डटकर खड़े हैं। बिहार से तो BJP को लात मार के निकाला, ये RSS की हार है, ये BJP की हार है। और वहाँ के मोदी कहते हैं महाराष्ट्र में सरकार हमने गिराई। अरे आपकी गंदी राजनीति ही आपका शासन है। आप ईडी या CBI इनको छोड़कर आप राजनीति करो। डरने वाले तो किसी का भी सहारा लेते हैं। रास्ते पे कुत्ता भौंकता है तो रास्ते से जाना वा, जाने वाला आदमी किसी की तो भी सहायता लेके आगे जाता है, वो डर जाता है, वो आगे नहीं जा सकता। इसीलिए BJP की या भाजपा की यही राजनीति है, सबको डराओ, सबको भगाओ और सबको भाजपा में ले लो। अभी BJP की जो पार्टी है, बाहर के लोगों की ये पार्टी है, जो निष्ठावान BJP के सब दबे हुए हैं, उनको कुछ समझ में नहीं आता ये मोदी साहब का क्या चालू है, ये शाह साहब का क्या चालू है, ये नड्डा साहब क्या कर रहे हैं। अरे नड्डा साहब बोले प्रादेशिक पार्टियां हर राज्य की खत्म कर दो। अरे 10-20 साल की पहली BJP की राजनीति पढ़ो, सुनो, देखो। अरे प्रादेशिक पार्टियों को के नेताओं के उंगली पकड़ के ही वो राजनीति में आए, सहारा लेकर युति आघाड़ी करके ही राजनीति में आए। लेकिन राजनीति की गंदी बात इनके मन में है।
इस देश का संविधान ये बदल देंगे। अरे जिन्होंने अशोक चक्र बदला वो तिरंगा भी बदल देंगे। जिन्होंने संविधान को ज-, जलाया वो हमारी लोकतंत्र की हत्या भी कर देंगे। लेकिन हम सब, आप सब, आप और हम सब डट के इस मनुवाद को, इस ब्राह्मणवाद को, इस RSS के विचारों को निडरता से, शान से, शौक से इनको डराना होगा, इनके सामने आकर सीना तान के लड़ना होगा। और जैसे ब्रिटिश भगाए, BJP को भी, भाजपा को भी इस देश से हटाना होगा, सत्ता से हटाना होगा, हर भारत BJP मुक्त करना होगा। बिहार हो या महाराष्ट्र हो, आंध्र प्रदेश हो या दिल्ली हो, सब, सब BJP मुक्त राज्य बनाना होगा। ये आसान बात नहीं है, आप सभी लोग कर सकते हैं। सेक्युलर विचारधारा या इस देश की मूल विचारधारा जो इस देश में जाति जाति में, धर्म धर्म में जातिवाद फैलाने का काम करते हैं, धर्म के नाम पे हमें गुमराह करते हैं, हमें कभी श्री राम के नाम पे कभी लड़ाने का काम करते हैं, इनके विचारों को ख़त्म करना होगा। RSS मुक्त, भाजपा मुक्त, BJP मुक्त इस भारत को, हर एक राज्य को बनाना होगा। आप मेरी साथ दो, आप हम सब मिलके RSS मुक्त भारत बनाएंगे, यही हमारी कोशिश है। जय जिजाऊ, जय शिवराय, जय भारत।